एक कन्फ्यूज़न जो सभी यूट्यूबर्स को होता है या नए यूट्यूबर को तो बहुत ज़्यादा होता है कि क्या क्रिएटिव कॉमन की वीडियोस को monetize कराया जा सकता है। अच्छा, अगर हम हूबहू उठाकर कॉपी कर दें किसी क्रिएटिव कॉमन वीडियो को तो चैनल monetize होगा या नहीं होगा? अगर हम उसमें कुछ क्रिएटिविटी करें तो क्या चैनल monetize होगा या नहीं होगा? आइए जानते हैं इस वीडियो में आपको क्रिएटिव कॉमन का इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हैं, साथ-साथ आप उसको monetize भी कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो को आपने अंत तक देखना है, साथ-साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना है, जिससे आने वाले सारे नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएं जैसे ही वीडियो हमारी इस youtube channel पर आए। जैसे कि आप समझते हैं, जानते होंगे कि दो तरीके के लाइसेंस होते हैं YouTube में, एक स्टैंडर्ड लाइसेंस होता है और एक क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस होता है। ऐसे में दोस्तों क्रिएटिव कॉमन का हल्ला सबसे ज़्यादा मचाया जाता है क्योंकि आ, बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो अपनी तरफ से वीडियोस क्रिएट करना नहीं चाहते, वो सिर्फ एक वॉइस ओवर देना चाहते हैं या कुछ एडिटिंग करके वीडियोस को चलाना चाहते हैं। ऐसे में वो वीडियोस कहाँ से लेकर आएँ? अगर वो किसी थर्ड पार्टी ऐप का इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ से भी कॉपीराइट स्ट्राइक आने का समस्या बना रहता है। ऐसे में क्रिएटिव कॉमन एक ऐसा मैकेनिज़्म है YouTube का जो आपको रीयूजेबिलिटी लेकर आता है आपके लिए, लेकिन उसमें कई सारी क्लॉज आती हैं और वो क्लॉजेज़ बहुत ही बारीकी से मैं आज आपको समझा रहा हूँ, इसलिए बार-बार आपसे कह रहा हूँ कि आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, तभी आप इस चीज़ को समझ पाएंगे कि किस तरह से आप क्रिएटिव कॉमन का इस्तेमाल करेंगे। तो मैं बात कर रहा था कि स्टैंडर्ड लाइसेंस क्या है। जैसे कि आप ये वीडियो देख रहे हैं तो ये एक स्टैंडर्ड लाइसेंस वाली वीडियो है। अगर आप इसको यूज़ करते हैं और कोई भी पार्ट इसका यूज़ करते हैं तो मेरे पास अथॉरिटी है, मैं आपको उसमें क्लेम भेज सकता हूँ या स्ट्राइक भी बता सकता हूँ, या आपके जो आप monetize करेंगे उस पर मैं कुछ आपसे शेयर मांग सकता हूँ। ये सीधी सीधी बात होती है। लेकिन क्रिएटिव कॉमन में कुछ चीज़ें अलग तरीके की होती हैं। देखिए, ये मान के चलिएगा जो लोग क्रिएटिव कॉमन की वीडियो को अपलोड करते हैं, कॉपीराइट हमेशा उन्हीं के पास ही रहता है। ये ध्यान से सुनिएगा, दोबारा से बता रहा हूँ कि अगर मैंने कोई वीडियो बनाई और मैंने उसका लाइसेंस स्टैंडर्ड की जगह क्रिएटिव कॉमन कर दिया, तो इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आप उसका इस्तेमाल करेंगे तो आप उसके ओनर हो जाएंगे। कॉपीराइट हमेशा मेरे पास ही रहेगा और मुझे पता भी चलेगा कि मेरी वीडियो कहाँ पर इस्तेमाल की गई है। अब यहाँ पर एक बात आती है और एक छूट मिलती है आपको, जो YouTube की तरफ से भी मिलती है, कि अगर आप क्रिएटिव कॉमन की वीडियो का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको उसमें कुछ क्रिएटिविटी दिखानी होगी। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल आप बहुत सारे डॉग्स की वीडियोस का, कैट की वीडियोस का आप डबिंग कर सकते हैं, आप उसमें कुछ नई चीज़ें लेकर आ सकते हैं और आप उसमें अपनी क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं। यहाँ पर वर्ड क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर आप किसी भी क्रिएटिव कॉमन की वीडियो को हूबहू उठाकर कॉपी करते हैं और डाउनलोड करते हैं और कॉपी पेस्ट करके आप अपने चैनल पर डालते हैं, तो जिस भी बंदे की या बंदी की वो वीडियो है वो आपको कॉपीराइट स्ट्राइक भेज सकती है, उसके पास राइट है, क्योंकि उसने क्रिएटिव कॉमन में वीडियो डाली है। इसका मतलब ये है कि वो भी ये चाहते हैं कि आप इस्तेमाल करें, लेकिन कुछ क्रिएटिव वे में इस्तेमाल करें। साथ ही साथ जो म्यूज़िक की चीज़ें होती हैं, जो एक तरीके का म्यूज़िक के जो चैनल्स हैं वो बहुत ज़्यादा क्रिएटिव कॉमन्स यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो आपसे एक चीज़ कहते हैं कि आप उनके जो क्रेडिट्स हैं, यानी कि जो उनका बैकलिंक एक तरीके से समझ लीजिए उसको, आप अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस्तेमाल करें। ऐसे ही आपके पास बहुत सारी मेल्स आती हैं जो क्रिएटिव कॉमन के चैनल्स के बारे में होती हैं। मेरे पास बहुत सारी आती हैं कि आप हमारे चैनल का वीडियो इस्तेमाल कर लीजिए, हम आपको कहीं पर भी स्ट्राइक नहीं देंगे और हमने अपने चैनल को क्रिएटिव कॉमन में डाला हुआ है। ऐसे चैनल्स के साथ पूरा प्रॉपर लिखत पढ़त करके और पूरा एक डील फाइनल करके ही इस्तेमाल करिएगा, नहीं तो आगे जाकर आपको दिक्कत हो सकती है। साथ साथ जो फर्जी म्यूज़िक कंपनियां होती हैं जो बैकग्राउंड म्यूज़िक आपको प्रोवाइड कराती हैं क्रिएटिव कॉमन के नाम पे, उनसे आपको बहुत ज़्यादा सावधान रहने की आवश्यकता रहती है। तो क्रिएटिव कॉमन क्या है? क्रिएटिव कॉमन मोनेटाइज ज़रूर होता है, लेकिन वो तब होता है जब आप किसी वीडियो का इस्तेमाल राइट तरीके से करते हैं, यानी कि उसके अंदर अपनी तरफ से कुछ नया डालते हैं। अगर आप उसके अंदर कुछ भी नया नहीं डालेंगे तो आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा और आप प्रॉब्लम में भी आ सकते हैं। इसलिए कॉपी पेस्ट का जो कार्य होता है वो आप नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसका राइट, उसका कॉपीराइट उसी ओनर के पास है जिसने वो वीडियो क्रिएटिव कॉमन के अंदर बनाई है। उम्मीद करता हूँ आपको ये आज चीज़ समझ में आ गई होगी और आप बहुत ही स्मार्टली अब क्रिएटिव कॉमन का इस्तेमाल करने वाले हैं। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, साथ साथ Telegram पर भी आप मुझसे बात कर सकते हैं। सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए गए हैं। मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में।